हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 14 दिसंबर 2021 और आज के The Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल पार्ट को इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसके Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले एक ज्योग्राफी का क्वेश्चन आप लोगों को लिए, आपको लोकेट करना है टोगो को, और टोगो किस कॉन्टिनेंट के अंदर पड़ेगी, टोगो की ज्योग्राफिकल लोकेशन क्या है और किन किन कंट्री से अपनी बाउंड्री शेयर करता है। इसके अलावा टोगो के आसपास कोई इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल लोकेशन है वो भी आप नीचे कमेंट करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे heritage and progress now go side by side in India says prime minister. देखिए, एक इंपॉर्टेंट काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का जो है इनॉग्रेशन किया गया प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा, और दो इंपॉर्टेंट बातें बोलेगी कि हेरिटेज और प्रोग्रेस यानी विरासत और विकास दोनों साथ में चलेंगे। अब इनका क्या मतलब है उसके बारे में बताया गया कि कैसे हम अपनी एंशिएंट तरीके से विरासत को या हेरिटेज को और डेवलपमेंट को साथ साथ कर सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए यहाँ पर, जैसे यहाँ पर बताया गया कि आज अगर देश के अंदर सोमनाथ टेम्पल एक तरीके से है तो इसके साथ साथ देश के अंदर तेज़ी से ऑप्टिकल फाइबर भी बिछाई जा रही है। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि आज अगर देश के अंदर केदारनाथ टेम्पल को रेनोवेट किया जा रहा है तो साथ ही देश के नागरिक यानी भारत को, भारतीय नागरिकों को स्पेस पर भेजने की तैयारी भी चल रही है। इसके अलावा देश के अंदर अगर राम टेम्पल बनाया जा रहा है अयोध्या के अंदर, यानी श्री राम जी का मंदिर बनाया जा रहा है, उसके साथ साथ देश की हर एक डिस्ट्रिक्ट में मेडिकल कॉलेज एस्टेब्लिशमेंट करने को लेकर भी काम चल रहा है। उसी तरीके से विश्वनाथ टेम्पल जो है उसको न केवल ग्रैंड लुक दिया जा रहा है बल्कि करोड़्स ऑफ हाउसेज जो है वो बनाए जा रही है। यानी प्रधानमंत्री, अगर आप देखेंगे प्रधानमंत्री आवास योजना, चाहे वो ग्रामीण हो या अर्बन एरिया के अंदर हो, वहाँ पर इस स्कीम के अंदर हाउसेज जो है वो कंस्ट्रक्ट किए जा रहे हैं। यानी डेवलपमेंट और विकास और विरासत, प्रोग्रेस और हेरिटेज दोनों को एक साथ कंबाइन करना और उसके साथ आगे बढ़ना, उसके साथ हम लोग लगातार काम कर रहे हैं। ये स्टेटमेंट दी गई प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा, काफ़ी इंपॉर्टेंट था क्योंकि न्यूली कंस्ट्रक्टेड कॉरिडोर को उन्होंने इनॉग्रेट किया है। इसके बाद बात करेंगे राइट हैंड साइड। देखिए राइट हैंड साइड में जो मंथली बेसिस पर डेटा आता है किसको लेकर, इन्फ्लेशन को लेकर। और मैं आपको बता दूं RBI जो मेजर करता है इन्फ्लेशन को वो करता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बेसिस पर। दो तरह का होता है, कंज्यूमर प्राइस होता है, एक होलसेल प्राइस इंडेक्स होता है। कंज्यूमर प्राइस पर इसलिए करता है क्योंकि एक्चुअल तस्वीर को रिप्रेजेंट करता है। रीजन is that, जैसे कंज्यूमर प्राइस का सिंपल सा मतलब ये होता है कि एक सामान्य नागरिक, जैसे हम एक शॉप से कोई चीज़ खरीदेंगे, वेजिटेबल खरीदते हैं, मान लेते हैं कि एक केजी की हमने खरीदी, हम है रिटेल इन्फ्लेशन, रिटेल एक तरीके से हम खरीदारी कर रहे हैं। लेकिन अगर हम एक शॉपकीपर होंगे तो हम एक किलो नहीं खरीदने वाले, वहाँ पर हम बड़ी क्वांटिटी खरीदेंगे तो वो होलसेल के अंदर आएगी। यानी बड़ी क्वांटिटी जब आप खरीदते हैं तो होलसेल के अंदर आती है, सिंगल पीस आप खरीदते हैं तो वो आप सिंपली इसको रिटेल एक तरीके से परचेजिंग बोल सकते हैं। ये एक जस्ट कनेक्ट करने के लिए एग्जांपल, ताकि एक सिंपल से सिंपल तरीके से आपको समझ में आ जाए। इसी कॉन्टेक्स्ट में बताया गया कि देश के अंदर इन्फ्लेशन जो है 4.91% नवंबर के अंदर जो है वो ऑब्जर्व करी गई और पिछले महीने के कंपेयर में इसमें इंक्रीज आपको देखने को मिलेगा। ये डेटा जो है एनालिसिस करता है। मैंने रिपीट किया है कई बार कि UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के लिए मंथली डेटा इंपॉर्टेंट नहीं है, बिकॉज आप कैरी नहीं कर सकते प-, 15 महीने का डेटा, आपको ऑब्जर्व करना है कि इस पर्टिकुलर महीने में हो क्या रहा है। लेकिन बैंकिंग एग्जामिनेशन की तैयारी करने वालों के लिए ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि उनके एग्जामिनेशन जो है 2-3 महीने में एक बार ज़रूर होते हैं। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि इंडिया का रिटेल इन्फ्लेशन जो है 4.48% से 4.91 हो गया, नवंबर के अंदर इंक्रीज हुआ, यहाँ पर देखने को मिला। इसके अलावा अगर आप इसको देखेंगे कि, अ, वेजिटेबल प्राइसेस है वो तेज़ी से इंक्रीज हुई, यानी इस इन्फ्लेशन में बढ़ने का सबसे बड़ा रीज़न है वेजिटेबल प्राइस। इसके अलावा हमने देखा फ्यूल पर जो टैक्सेस लगता था वो कम हुआ है, लेकिन उन सब के बावजूद भी ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन जो इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा कम नहीं हुई है, ये एक बड़ा इशू है। अगर आपने पिछले कुछ दिनों में देखा होगा तो इंडिया की जो करेंसी है dollar as compare to, sorry Indian currency rupee as compare to dollar, उसमें वीकनेस देखने को मिलती है। अब इसका क्या मतलब होता है मैं आपको समझाता हूँ। जैसे हमारी करेंसी वीक होगी तो हम जो इम्पोर्ट करेंगे वो कॉस्टली हो जाएगा, इम्पोर्ट कॉस्टली होगा तो इसका मतलब क्या है कि हमारी, अ, एक तरीके से ओवरऑल इकोनॉमिक स्ट्रक्चर पर भी उसका असर पड़ेगा। उन सब चीज़ों को के अलावा अगर आप देखेंगे होलसेल प्राइस इंडेक्स भी काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल पर यानी 12.54% के आसपास जो है टच कर रहा है। इन्फ्लेशन ओवरऑल देखने को मिलती है। तो इसी चीज़ को देखने को मिलता है कि आने वाले टाइम में क्या इस तरह के जो राइज है ये, अ, एक आम नागरिक को, अ, डेफिनेटली परेशान करने वाले जब वेजिटेबल फ्रूट्स के प्राइस बढ़ते हैं। वेजिटेबल और फ्रूट का मतलब है सामान्य नागरिक जो चीज़ों को क-, जो है वो कंज्यूम करता है उसको ऑब्जर्व करते हैं और उसके लिए कई सारे इकोनॉमी के फैक्टर डिपेंड करते हैं। फ्यूल एक बड़ा फैक्टर क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, और इनके अलावा यहाँ पर एक और इन, अ, चीज़ें बताई गई है कि ये सारी चीज़ें तो है फ्यूल, अ, की वजह से ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, इसके अलावा इनपुट कॉस्ट के अंदर और कमोडिटी कॉस्ट के अंदर भी इंक्रीज हुआ। ये सारे रीजन जिसकी वजह से, अ, चाहे ग्राउंड पे आप देखें रिटेल इन्फ्लेशन या होलसेल इन्फ्लेशन, दोनों के अंदर इंक्रीज आपको देखने को मिलेगा। मैं रिपीट कर रहा हूँ, RBI जो है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बेसिस पर ही अपने इन्फ्लेशन को मेजर करता है, क्योंकि UPSC ने आई थिंक 2020 में सवाल पूछा था, economics one of the favourite topic है UPSC का, ऐसा कोई साल नहीं होगा जहां पर इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन ना पूछा जाए और बड़े नंबर पर इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद बात करेंगे एडिटोरियल पार्ट पर। एडिटोरियल में जो दो एडिटोरियल बिल्कुल नए और फ्रेश एडिटोरियल आपको मिलेंगे वो है सैंक्शन एंड राइट्स करके बांग्लादेश की जो रैपिड एक्शन बटालियन उस पर यूएस ने जो सैंक्शन लगाया, ह्यूमन राइट्स को लेकर जो डिबेट हो रही है उसके बीच में एडिटोरियल डिस्कस करता है। और सेकंड जो है यूरोपियन यूनियन पूरी दुनिया को कैसे कनेक्ट करना चाहता है उसको लेकर एक एडिटोरियल डिस्कस किया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि यूरोपियन यूनियन का जो प्लान है ये क्या चाइना के one road one belt initiative जो है उसको एक अल्टरनेट प्रोवाइड करेगा, उसको लेकर एक आर्टिकल है, बिल्कुल फ्रेश और न्यू एडिटोरियल आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले बात करेंगे सैंक्शन एंड राइट वाला जो एडिटोरियल दिया गया, इसके अंदर अभी रिसेंटली आपको याद होगा यूनाइटेड स्टेट ने बांग्लादेश की रैपिड एक्शन बटालियन को एक तरीके से बैन कर दिया, उस पर सैंक्शन लगा दिए गए। इनका एलिगेशन ये है कि भाई ये जो बटालियन है ये बेसिकली ह्यूमन राइट का ग्रेव वायलेशन करती है। अभी डेमोक्रेसी समिट हुई जिसमें बांग्लादेश को इन्वाइट ही नहीं किया गया, और इसके अंदर इन एलिगेशन ये है कि आर ए बी पर कि आपने आपकी वजह से लगभग 600 लोग जो है डिसअपियर हो गए। 2018 से अब तक छः छः सौ लोगों की extra judicial killing, extra judicial killing का मतलब है कि बिना किसी जुडिशियल प्रोसेस के उनकी हत्या कर दी गई। इनके अंदर अपोजिशन पार्टी मेंबर है, जर्नलिस्ट है, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट है, इन सब चीज़ों को लेकर। इनके अलावा यहाँ पर बताया गया कि global Magnitsky human right accountability act के अकॉर्डिंग, जो कि जिसके थ्रू बाद ये फोर्स जो है 2004 के अंदर फाउंड करी गई थी। अब इन सब चीज़ों की वजह से यूएस और बांग्लादेश के अंदर डेफिनेटली रिलेशन को लेकर इम्पैक्ट पड़ेगा। इनके अलावा internal security, intelligence gathering, criminal activity, government directed investigation, ये बेसिकली रिलेट करते हैं बांग्लादेश की वार ऑन ड्रग्स के पर्सपेक्टिव में। इसीलिए आरएबी पर कई बार एलिगेशन लगता है कि ग्रेव ह्यूमन राइट वायलेशन आपने किया है और यूनाइटेड स्टेट की नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट को भी कहीं ना कहीं ये चैलेंज करते हैं और rule of law, respect for human right and fundamental freedom जो चीज़ें होनी चाहिए थी वो कहीं ना कहीं नहीं हो रही है। इसके अलावा ऐसा नहीं कि केवल बांग्लादेश के अगेंस्ट जो सैंक्शन लगाए गए हैं, जिनजियांग रीजन जो कि एक रीजन है, मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ। टोगो के बारे में यहाँ पर आप देखेंगे, मैंने जो क्वेश्चन पूछा था, बेनिन, घाना और बुर्किना फासो इन कंट्री से बाउंड्री शेयर करेगी। गल्फ ऑफ गिनी जो है इसकी इंपॉर्टेंट एक खाड़ी आपको देखने को मिलेगी। अगर हम बात करते हैं उइगर एथनिक ग्रुप की, तो यहाँ पर आप देखेंगे ये वाला जो रीजन है जिनजियांग रीजन, भारत के ठीक ऊपर वाला जो रीजन है, राइट, इस एरिया के अंदर जिनजियांग रीजन है और इसके अंदर उइगर एथनिक ग्रुप जो है उसको सप्रेस करने की कोशिश करता चाइना। उसी लिए यूएस और चाइना और पूरी दुनिया के जो देश है क्रिटिसाइज करते हैं चाइना को कि आप एक एथनिक ग्रुप को सप्रेस करने की कोशिश करते हैं, माइनॉरिटी को आप सप्रेस करने की कोशिश करते हैं। इसी तरीके से नॉर्थ कोरिया में के अंदर भी एक डाउट है कि वहाँ के जो लोग हैं इलिसिट इनकम यानी एक तरीके से इलीगल तरीके से इनकम कमा रहे हैं। सेम चीज़ें रशिया की इंस्टीट्यूशन को लेकर एलिगेशन लगा और न केवल रशिया बल्कि श्रीलंका के ऊपर भी कई बार ये एक तरीके से एलिगेशन लगता है कि श्रीलंका के जो ऑफिसर हैं वो Ethnic group, Tamil ethnic group के साथ या जो माइनॉरिटी उनको एक तरीके से सप्रेस करने की कोशिश करते हैं, सेम म्यांमार के अंदर होता है। इसके अलावा यहाँ पर जब हम बात करते हैं कि जो ह्यूमन राइट के वॉयलेशन की बात करते हैं, अमेरिका पूरी दुनिया में ह्यूमन राइट्स को लेकर काफ़ी ज़्यादा अलर्ट रहता है, लेकिन वास्तव में क्या अमेरिका इसके लिए खुद रिस्पॉन्सिबल नहीं है या अमेरिका के अंदर इस तरह की चीज़ें नहीं होती? वहाँ पर सवाल ये भी उठता है कि अमेरिका के अंदर अफ्रीकन अमेरिकन जो कम्युनिटी है वो आज भी कहीं ना कहीं एक वॉयलेशन देखने को मिलते हैं। ह्यूमन राइट वॉयलेशन और रेशियल वॉयलेशन आप इनको अगर कंपेयर करेंगे तो इसमें कौन कम कौन ज़्यादा नहीं है, बल्कि सेम अगर आप इसको उस पर रखेंगे पैरामीटर पर तो डेफिनेटली दोनों ही सीरियस है। तो अमेरिका के अंदर भी रेशियल जो बिहेवियर है ये एक सीरियस कंसर्न है। इसके अलावा इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा आने वाले टाइम में, ये एक अलग पर्सपेक्टिव में देखते हैं। और यहाँ पर ये बताया गया कि डेफिनेटली ह्यूमन राइट एक इंपॉर्टेंट है। और जैसे ही जो बाइडन साहब ने ये समिट ली, डेमोक्रेसी समिट, जिसके अंदर कुछ कंट्री को इनवाइट नहीं किया गया, बांग्लादेश, श्रीलंका, इवन यहाँ पर अगर आप देखेंगे म्यांमार, इन कंट्री को इनवाइट नहीं किया गया था। इन कंट्री को इनवाइट ना करना और भारत और बांग्लादेश, भारत और अमेरिका, इन पर ट्राइलेटरली क्या इफेक्ट पड़ सकता है, क्योंकि जियो पॉलिटिक्स में बहुत सारी चीज़ें ऑब्जर्व करी जाती है। जैसे अगर मान लेते हैं बांग्लादेश और अमेरिका के रिलेशन ख़राब होते हैं तो क्या होगा, बांग्लादेश के पास ऑप्शन बहुत ज़्यादा नहीं है, तो वो मूव करेगा चाइना की तरफ, क्योंकि इंडिया के साथ हमारा रिलेशन ठीक है, बांग्लादेश के साथ कुछ इश्यूज़ को छोड़ दीजिए, बाकी ओवरऑल ठीक है, जैसे वाटर को लेकर या इन्फिल्ट्रेशन को लेकर, ये कुछ इश्यूज़ है। इनके अलावा अगर ये चाइना यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेगा इस रीजन के अंदर तो डेफिनेटली जियो पॉलिटिक्स के हिसाब से इंडिया के लिए एक चैलेंज होगा अगर इस रीजन में बांग्लादेश की एंड सॉरी चाइना की एंट्री होती है तो, राइट। इसके बाद बात करेंगे global gateway to creating link not dependency, यानी हम एक चाहते हैं कि ग्लोबल लिंक क्रिएट किया जाए, डिपेंडेंट ना हो हमारे ऊपर। ये टाइटल दिया गया यूरोपियन यूनियन की जो स्ट्रेटजी है पूरी दुनिया के अंदर कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, ग्लोबल गेटवे स्ट्रेटजी, इस चीज़ को लेकर डिस्कशन किया गया है। और यूरोपियन यूनियन शो कर रहा है कि कैसे मदद करनी चाहिए इन्वेस्टर की, पार्टनर की और लोगों की। ये एग्जाम्पल जो है कोट किया गया। देखिए चाइना की जो one road and one belt initiative है, ये मानी जाती है कि दुनिया भर के देशों को लोन देकर उनको कर्ज के भार में या एक तरीके से डेट ट्रैप के अंदर फंसाना चाहता है। उस कॉन्टेक्स्ट में क्या यूरोपियन यूनियन की जो स्ट्रेटजी है या ग्लोबल गेटवे है, ये अलग तरीके से चीज़ें करके देगा या उसमें कुछ डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर डिस्कशन किया जा रहा है। इस साल मई के अंदर एक मीटिंग होती है यूरोपियन यूनियन की पोर्टो के अंदर, और उसके अंदर इंडिया ने भी इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि यूरोपियन यूनियन प्लस इंडिया ये कैसे पूरी दुनिया के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और अल्टरनेट प्रोवाइड कर सकते हैं पूरी दुनिया को। तो यहाँ पर इंडिया ने इंडिया और यूरोपियन यूनियन ने एक तरीके से अडॉप्ट किया एक एक कह सकते हैं कि रेजोल्यूशन या पार्टनरशिप जिसके अंदर हमारे कोऑपरेशन को बढ़ाया जाएगा डिजिटल एक डिजिटल सेक्टर के अंदर, एनर्जी के अंदर, ट्रांसपोर्ट के अंदर, पीपल टू पीपल सेक्टर के अंदर। इनके अलावा ये इंश्योर करना कि हमारी जो पार्टनरशिप होगी वो ट्रांसपेरेंसी पर होगी, सस्टेन करेगी, इक्विटी और इंक्लूसिविटी पर होगी, यानी एक बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होगा, सस्टेन करेगी, लॉन्ग टर्म में काम करेगी, इक्वल बिहेव करेगी और सब लोगों की भागीदारी के साथ आगे बढ़ेंगे। ये हमारी प्रायोरिटी के अंदर हिस्सा होंगे। इसके अलावा हम क्या कर रहे हैं और क्या करने वाले हैं उसको लेकर बताया गया। विद इंडिया यहाँ पर एक मेंशन किया गया, we already have a strong ongoing collaboration on sustainable infrastructure. इन्होंने बताया कि भारत के साथ हम लगातार सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर पर कोलैबोरेशन कर रहे हैं। इसके अलावा यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक जो है उन्होंने फाइनेंस किया है 4.31 billion euro since 1993 including significant connectivity project. इसको लेकर बताया गया, चाहे वो इस या तो वो ऑपरेशन के अंदर है या पाइपलाइन के अंदर है या एक तरीके से इम्प्रूवमेंट को लेकर लगातार काम हो रहा है, जिसमें अर्बन मेट्रो सिस्टम भी इंक्लूड है। यहाँ पर एग्जांपल दिया गया है कि यूरोपियन यूनियन और ब्राज़ील जो है दोनों काम कर रहे हैं डेटा के ट्रांसफ़र को लेकर, और न्यू फाइबर ऑप्टिक केबल जो है कैरी करेगी terabyte of data faster and most more securely between our two continent, यानी यूरोप को यूरोप और लेटिन अमेरिका के बीच में डेटा को ट्रांसफ़र करने को लेकर एक सिक्योर नेटवर्क जो कनेक्ट किया जा रहा है। इनके अलावा यहाँ पर एग्जांपल दिया गया जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन जो यूरोपियन यूनियन का है, जिसके अंदर एक हाई स्टैंडर्ड मेंशन किए गए लोगों की सिक्योरिटी को लेकर या डेटा को लेकर प्रोटेक्शन को के बारे में बात करता है। ये वही एक्ट है जिसको लेकर UPSC प्रीलिम्स में डायरेक्ट क्वेश्चन हुआ था कि बताइए जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन जो है किस लिए न्यूज़ में रहता है, किस कॉन्टिनेंट के पर्सपेक्टिव में, रीजन या ऑर्गेनाइजेशन के पर्सपेक्टिव में न्यूज़ में रहता है, वो है यूरोपियन यूनियन। इसके अलावा ये ब्राज़ील को कनेक्ट करेगा, ब्राज़ील में भी सिमिलर लॉ बनाने के बारे में लगातार बातचीत हो रही है। इसी तरीके से भारत के अंदर भी डेटा प्रोटेक्शन लॉ को लेकर काफ़ी डिबेट है कि क्या देश के अंदर डेटा प्रोटेक्शन लॉ बनेगा और उसके क्या इम्पैक्ट होंगे। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया कि डेफिनेटली अगर यूरोप और ब्राज़ील के बीच में इस तरह की ऑप्टिक फाइबर बिछाई जाएगी तो उसका दोनों कॉन्टिनेंट जो एक दूसरे से कनेक्ट होंगे। अफ्रीका के अंदर बताया गया कि यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक जिसमें कोऑपरेशन कर रहे हैं France, Germany, Spain, European Commission, यहाँ पर एक लोकेट कर रहे हैं एक कंट्री का नाम बताया गया टोगो। मैंने जो क्वेश्चन पूछा था आपको मैप में भी दिखाया कि टोगो की ज्योग्राफिकल लोकेशन, ये फाइनेंस कर रहा है एनर्जी, ट्रांसपोर्ट और डिजिटल सेक्टर के अंदर। यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक ने साइन किया 100 मिलियन का credit line support to African small and medium businessman कि वो रिकवर करे पेंडेमिक से, और जो African continent free trade agreement के अंदर, ट्रेड एरिया के अंदर जो अपॉर्चुनिटी उनको मिलती है उसके थ्रू आगे बढ़े। इनके अलावा यहाँ पर बात की जा रही है कि न्यू ग्लोबल गेटवे स्ट्रेटजी के अंदर यूरोपियन यूनियन ये कंटिन्यूसली प्रमोट करेगा green and digital transition. Make sure करिए कि आपका जो एनर्जी ट्रांजिशन हो, आपका जो ट्रांजिशन हो वो ग्रीन और डिजिटल दोनों तरीके का होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि हम ग्रीन एनर्जी को भी प्रमोट करेंगे और टेक्नोलॉजी के मामले में भी वहाँ पर लगातार इन्वेस्टमेंट करेंगे। इसमें कई सारी चीज़ें हैं, जैसे अगर आप देखेंगे नए अपॉर्चुनिटीज़ के एरियाज़ के अंदर डेटा फ्लो से लेकर energy supply, rare earth metal, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। और 2012-13 में UPSC ने जब चाइना में एक इशू हुआ था इसको लेकर, तो तब ये सवाल पूछा था। इसके अलावा वैक्सीन है और सेमीकंडक्टर, ये काफ़ी न्यू टॉपिक है जो कि न्यूज़ में रहता है। सेमीकंडक्टर के बारे में इसमें ये खासकर जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री वहाँ पर बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे पूरे दुनिया के अंदर ये इंस्ट्रूमेंट काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है और इनका एक इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट है, नई पावर की तरह इनको देखा जाता है। सेमीकंडक्टर के मामले में ताइवान बहुत पॉपुलर है। हालांकि ताइवान के साथ भारत डिप्लोमेटिक रिलेशन एस्टेब्लिशमेंट करेगा नहीं करेगा ये तो वक्त बताएगा, लेकिन ताइवान डेफिनेटली इस पूरे इशू को लेकर, इस ट्रेड को लेकर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इन सारी चीज़ों के अंदर हम कैसे आइडियोलॉजिकल न्यूट्रल बेसिस पर और पॉलिटिकल वैल्यूज़ को इंश्योर करते हुए एक रूल बेस्ड बेस जो एक तरीके से इंश्योर करें कि हम एक रूल बेस्ड जो है वो इन्वेस्टमेंट करें। इनके अलावा मेंशन किया गया है नो डेट ट्रैप, यानी कोई कर्ज हम नहीं दे रहे हैं या एक तरीके से इन कंट्रीज़ को कर्ज के भार में नहीं दबा रहे। जैसे चाइना क्या कर रहा है, चाइना बहुत ज़्यादा लोन दे रहा है, जब उसको पे नहीं कर पाएंगे तो क्या करेंगे वो, चाइना को कुछ ना कुछ जो है उसको ज़मीन लीज पर देना, इस तरह की चीज़ें होंगी। जैसे श्रीलंका में क्या किया गया, श्रीलंका ने बहुत ज़्यादा लोन चाइना से लिया और जैसे ही लोन लिया उनकी पे करने की हैसियत नहीं रही, और अब देखेंगे चाहे श्रीलंका पर इतना लोन है कि वो या तो चाइना को प्रॉपर्टी लीज पर दे रहा है या कुछ हिस्सा चाइना को बेच रहा है। तो ये सिचुएशन अब वहाँ पर देखने को मिलती है। इसीलिए बोला जा रहा है कि हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट जो है फाइनेंशियली, सोशली और एनवायरमेंटली सस्टेनेबल है, कोई वाइट एलिफेंट और डेट ट्रैप नहीं है, यानी कोई सफ़ेद हाथी या कर्ज के बाहर में दबा देने वाली स्ट्रेटजी हमारी नहीं होगी। इसके अलावा यूरोप जो है कनेक्टिविटी चैलेंज के लिए एक तरीके से मास्टर करता है और प्रिंसिपल और फ्रेमवर्क के बेसिस पर, एडिक्वेट रिसोर्सेज के बेसिस पर हमारी सीधी और क्लियर कट प्रायोरिटीज़ होगी। इसलिए टीम यूरोप इसको लेकर 2021 से 2027 तक लगभग 300 बिलियन यूरो जो है वो पब्लिक और प्राइवेट फंड्स के थ्रू इन्वेस्टमेंट करने जा रही है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के अंदर। इसके लिए फंड के बारे में बताया गया कि यूरोपियन यूनियन के मेंबर स्टेट हो, यूरोपियन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो या डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, इसके थ्रू जो है वो फंड जो है वो आएगा। और ग्लोबल गेटवे को सपोर्ट करने के लिए मेंबर स्टेट की डेवलपमेंट बैंक है, नेशनल प्रोफेशनल बैंक है और एक्सपोर्ट क्रेडिट एजेंसी भी इसके अंदर मदद करने वाली है। इसके बाद एक्सपोर्ट क्रेडिट फैसिलिटी का एक इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। डेफिनेटली किसी भी इन्वेस्टमेंट के अंदर प्राइवेट सेक्टर का इन्वेस्टमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर एक्सपोर्ट क्रेडिट फैसिलिटी जो है वो कॉम्प्लीमेंट की तरह काम करेगा। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि हमारी प्रायोरिटी जो है ग्लोबल गेटवे के अंदर आइडेंटिफाई करना है। नंबर ऑफ फ्लैगशिप प्रोजेक्ट, जैसे इसके अंदर बताया गया बेला एक प्रोजेक्ट है, building the Europe link to Latin America करके, ये ध्यान रखना, इसको नोट कर लेना, ये जो एग्जैक्टली सेम लाइन जो है वो आप नोट कर लेना, जिसमें लेटिन अमेरिका के साथ केबल के थ्रू कनेक्ट करना है। इसके अलावा यूरोपियन यूनियन और एल ए सी यानी लेटिन अमेरिकन कंट्रीज़ के साथ जो कनेक्टिविटी है उस वो अलायंस हो गया, या ट्रांस यूरोपियन नेटवर्क जो इम्प्रूव करेगा, ईस्टर्न पार्टनरशिप और वेस्टर्न बाल्कन कंट्री यानी ईस्टर्न और वेस्टर्न कंट्रीज़ को कनेक्ट करना। इसी तरीके से 2.4 बिलियन का ग्रांट जो सब सहारा अफ्रीका और नॉर्थ अफ्रीका के लिए 1 बिलियन जो है वो यूरो, ये अमाउंट जो है दी जाएगी ताकि इस रीजन के अंदर रिन्यूएबल एनर्जी हो या हाइड्रोजन एनर्जी, रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर ही आएगा, उसके अंदर पर्टिकुलर रिन्यू, रिन्यूएबल हाइड्रोजन पर फोकस करना जो कि क्लीन एनर्जी है और इम्पोर्टेंट होगा। ये न केवल यूरोपियन यूनियन की जो डिमांड है उसको पूरा करेगा और बल्कि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को भी ये बेनिफिट होगा। आपको याद होगा मैंने डिस्कशन किया था कि यूरोप की बहुत ज़्यादा डिपेंडेंस है नेचुरल गैस को लेकर रशिया पर, अगर वो अल्टरनेट देखेंगे तो कहाँ पर देखेंगे, वो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर हो सकता है। तो इस ग्लोबल गेटवे के थ्रू जो है डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को ध्यान में रखते हुए एक फेयर इन्वेस्टमेंट होगा, पार्टनर्स के साथ सस्टेनेबिलिटी के साथ काम करें और इसके लॉन्ग टर्म में बेनिफिट हो, इसलिए यूरोपियन यूनियन और इंडिया जो है एक लीडर की तरह इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में देखने को मिल सकते हैं और इनका एक इम्पोर्टेंट रोल होगा। तो ये एक इम्पोर्टेंट एडिटोरियल था। इसके बाद देखिए पेज नंबर एट पर बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंटरनेशनल फॉरेन पॉलिसी को लेकर भारत और पूरी दुनिया के साथ जो रिलेशन है उसको लेकर ये आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इंडिया ने इनवाइट किया सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ को कि आप रिपब्लिक डे पर चीफ गेस्ट की तरह आइए, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है और स्ट्रेटेजिकली इसका क्या इंपॉर्टेंस उसके बारे में हम पढ़ेंगे। रिपब्लिक डे परेड होने वाली है छब्बीस जनवरी को, उस दौरान आपको याद होगा एक चीफ गेस्ट ज़रूर आता है हिंदुस्तान के अंदर, कभी-कभी रेयर केसेस में जो है वो या सिचुएशन ऐसी हो जब चीज़ें सही नहीं हो उस कॉन्टेक्स्ट को छोड़ दीजिए, बाकी लगभग लगभग इंडिया के अंदर रिपब्लिक डे पे एक स्पेसिफिक गेस्ट जो है वो होते हैं। सेंट्रल एशिया के अंदर पाँच कंट्री आती है, इन कंट्रीज़ को इन्वाइट किया गया कि आप आइए, और पहली बार ऐसा होगा कि सेंट्रल एशियन कंट्री इस तरीके से पार्टिसिपेशन करेगी। एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री ने ये जो है कन्फर्मेशन किया है कि कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज़्बेकिस्तान, इनको जो है जो प्रोटोकॉल होता है फॉर्मल इनविटेशन भेजा जाता है वो दिया गया। इनके अलावा इसके बारे में जो फाइनल डिसीजन है वो लेना है जब 18 तारीख को एक इंपॉर्टेंट फॉरेन मिनिस्ट्री की सबमिट होने वाली है उसके दौरान, राइट, कि इसमें सभी पार्टिसिपेट करेंगे कि नहीं करेंगे। इसके बाद 2019 में आपको याद होगा कजाकिस्तान के जो फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं नूर नूर सुल्तान, वो इंडिया के अंदर चीफ गेस्ट थे रिपब्लिक डे परेड को लेकर। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे ये बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। जैसे 2015 में हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब की जो विजिट हुई थी इन पाँच कंट्रीज़ की कैपिटल में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। इसके अलावा 2017 में भारत ने शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है कजाकिस्तान की जो कैपिटल अस्ताना, वहाँ पर हमने ज्वाइन किया।
अब हालांकि इसका नाम बदल दिया गया, नूर सुल्तान कर दिया गया है, लेकिन उस टाइम अस्ताना डिक्लेरेशन ही बोला जाता है। 2015 में इंपॉर्टेंट विजिट हुई, 17 में हमने एससीओ यानी को ज्वाइन किया पाकिस्तान के साथ। 2019 में इंडिया ने सेंट्रल एशिया डायलॉग शुरू किया, जिसके अंदर, आ, साउथ, आ, जिसके हम अंदर हम देखते हैं एशिया और साउथ एशिया की कनेक्टिविटी करने के बारे में, central Asia south Asia connectivity को लेकर प्रमोट करना हो। इसके अलावा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे भारत के अगर सेंट्रल एशिया तक हमें एक्सेस करना है, मैं आपको मैप में फिर से लेके चलता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे सेंट्रल एशियन कंट्री की बात होती है, तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और कजाकिस्तान। तो हमारे इसके साथ रिलेशन बहुत अच्छे है नहीं, अफगानिस्तान की अपनी हालत ख़राब है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में हमारे पास ऑप्शन क्या होगा कि हम, अ, ईरान के साथ रिलेशन को बूस्टअप करें और इन कंट्रीज़ के अंदर एंटर करें। ये international north south transport corridor के हिसाब से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा 2014 में जब प्राइम मिनिस्टर बने थे हमारे नए, उस टाइम भी इनवाइट किया गया था सार्क कंट्री को, जिसके अंदर पाकिस्तान, अफगानिस्तान भी आते हैं। हालांकि अब दोनों की सिचुएशन बहुत अच्छी नहीं है। 2019 में क्योंकि पाकिस्तान के साथ रिलेशन अच्छे नहीं रहे, 2019 में हमने क्या किया, सार्क को इनवाइट नहीं किया, बिम्स्टेक को इनवाइट किया। बिम्स्टेक में, अ, जो है वो 7 कंट्रीज आती है, उसमें पाकिस्तान नहीं आता, अफगानिस्तान नहीं आता। ये इसमें एक नई चीज़ थी, इसको लेकर हमने इन्वाइट किया 2018 में। तो ये जो चीज़ें हैं ये, अ, जियोपॉलिटिक्स के हिसाब से या कैसे भारत ईस्ट और वेस्ट को कनेक्ट करने का प्रयास कर रहा है, एफर्ट्स कर रहा है, इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि एक बार हम इन कंट्रीज़ को बुलाते हैं। एक बार आपको याद होगा, इवन मैं यहाँ पर मेंशन भी होगा कि 10 आसियान कंट्रीज़ को जो है हमने इन्वाइट किया, ठीक है, अ, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक विजिट रही है। अ, अगर आप देखें two thousand, I think ten, uh, sorry, 2018 में, करेक्ट कर लीजिए, 2018 के अंदर आसियान के जो लीडर उनको हमने इनवाइट किया था, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। ये, ये चीज़ें जो है, अ, ईस्ट, ईस्ट और वेस्ट इनको कनेक्ट करने का जो इंडिया का एफर्ट है, ये, अ, डेफिनेटली एक हमारी फॉरेन पॉलिसी का एक बेस्ट पार्ट आप बोल सकते हैं। इसके अलावा पार्लियामेंट का विंटर सेशन चल रहा है। पार्लियामेंट के विंटर सेशन में बहुत सारे क्वेश्चन एंड आंसर होते हैं, तो उसी कॉन्टेक्स्ट में जब सरकार से पूछा गया कि United Nation Convention Law of Seas के बारे में आपका क्या विचार है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कन्वेंशन, हालांकि चाइना इसके जो डिसीजन होते हैं उसको बहुत ज़्यादा, अ, मानता नहीं है, खासकर साउथ चाइना सी के अंदर जो डिसीजन आया था। यहाँ पर सरकार की तरफ से बोला गया कि हम लोग इसके अंदर जो लॉ बनाए गए, इसके अंदर जो रूल बनाए गए उनको फॉलो करने के लिए रेडी है। गवर्नमेंट ने बोला है कि हम कमिटेड हैं कि एक free open and rule based जो ऑर्डर होना चाहिए जो कि, अ, रूट करे लॉ के हिसाब से। इंडिया सपोर्ट करता है फ्रीडम ऑफ नेविगेशन को, आवर फ्लाइट को और अम, अ, अनइम्पेडेड कॉमर्स को, राइट, कि कॉमर्स में कोई दिक्कत नहीं आना चाहिए, व्यापार में कोई इश्यू ना हो। इंडियन ओशन रीजन के अंदर हमने, हमने अपने सिक्योरिटी को स्ट्रेंथन करने को लेकर लगातार काम कर रहे हैं। और इसके अलावा United Nation Convention Law of Sea 1982 के अंदर जो रूल है उसको इंडिया जो है वो फॉलो करता है। और इंटरनेशनल लीगल ऑर्डर के अंदर जो हमारी पॉलिसीज़ है वो दुनिया के अंदर हम म्यूचुअल रिस्पेक्ट करते हैं हर एक कंट्रीज़ का। इसके अलावा यहाँ पर ये भी बताया गया कि हमारी एक स्ट्रेटजी है सागर करके जिसको बोलते हैं, गवर्नमेंट का एक विजन है security and growth for all in the region, यानी सबकी सुरक्षा भी हो, सब लोग आगे बढ़े इस रीजन के अंदर। इसके अलावा मिशन बेस्ड डिप्लॉयमेंट किया जाएगा, जैसे नेवल शिप, एयरक्राफ्ट और जिसको मैरीटाइम डोमेन के अंदर अवेयरनेस बढ़ाने के लिए, मैरीटाइम को प्रमोट करने के लिए, सिक्योरिटी को सिक्योरिटी एंड एड्रेस करने के लिए कंटिजेंसी को ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। इसके अलावा जॉइंट एक्सरसाइजेज के बारे में बताया गया कि भाई भारत जो लगातार एफर्ट्स कर रहा है, चाहे वो रीजनल मैरीटाइम फोर्सेज हो, मल्टीलेटरल एक्सरसाइज हो, जॉइंट सर्विलेंस हो, कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल्स हो, ये सारी चीज़ों ताकि मैरीटाइम सिक्योरिटी के अंदर एक कोऑपरेशन और इंक्लूजन है इसको और ज़्यादा बढ़ाया जा सके। इसको लेकर स्टेटमेंट देगी मिनिस्टर ऑफ स्टेट DEFENCE ने, अजय भट्ट साहब ने पार्लियामेंट के सेशन के दौरान। इसके अलावा पेज नंबर नाइन पे कोई पर्टिकुलर न्यूज़ नहीं है, ये आप न्यूज़ पढ़ सकते हैं, इसके बारे में ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है। इसके बाद आप डायरेक्टली पेज नंबर टेन पे यहाँ पर आप जाएंगे, डीआरडीओ ने एक सुपरसोनिक मिसाइल का असिस्टेड टारपेडो सिस्टम जो है उसको टेस्ट किया, उसके बारे में ये न्यूज़ जो है डिस्कस करती है। It is design to enhance anti submarine warfare capabilities. देखिए सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि सुपरसोनिक का क्या मतलब होता है। अगर आप देखेंगे मिसाइल की स्पीड को मैक में काउंट किया जाता है। मैक का मतलब है कि एयर के कंपेयर में अगर आप देखेंगे साउंड के कंपेयर में जो मिसाइल की स्पीड कितनी होती है उसको लेकर ऑब्जर्व किया जाता है। अगर ये एक तक है या एक से नीचे तो इसको बोला जाता है सबसोनिक। अगर ये एक से पाँच है, इसको मैक में अगर आप काउंट करेंगे तो इसको बोला जाएगा सुपरसोनिक। अगर आप पाँच से भी ऊपर चली जाती है तो इसको बोला जाता है हाइपरसोनिक। तो भारत में सुपरसोनिक और हाइपरसोनिक मिसाइल को डेवलपमेंट करने को लेकर लगातार एफर्ट्स चल रहे हैं। तो डीआरडीओ ने उसी को असिस्टेड करने के लिए एक टॉर्पेडो सिस्टम को जो है डेवलप किया है डीआरडीओ ने, और व्हीलर आइलैंड पर इसकी लॉन्चिंग करेगी, उसके बारे में यहाँ पर मेंशन किया गया, उसके बारे में यहाँ पर बताया गया एक स्टेटमेंट के अंदर। और डीआरडीओ लगातार, चाहे वो इसके इसकी बेसिक डेफिनेशन आप दे, देखेंगे यहाँ पर कि इलेक्ट्रो ऑप्टिक टेलीमेट्री सिस्टम जो है वेरियस रेंज के रडार, जिसमें डाउन रेंज इंस्ट्रूमेंट है या डाउन रेंज शिप्स है, वो सारी चीज़ों को डेवलपमेंट करने को लेकर लगातार काम हो रहा है। Torpedo, parachute, delivery system, release mechanism क्या होगा, वो सारी चीज़ें डीआरडीओ जो है लगातार इसको लेकर, या डीआरडीओ जो मिसाइल सिस्टम के अंदर असिस्टेड कर रहा है या असिस्टेंट को लेकर जो भी इक्विपमेंट चाहिए उसको लेकर लगातार एफर्ट्स कर रहा है। इसके बाद वर्ल्ड अफेयर में एक ही न्यूज़ जो आज सबसे इंपॉर्टेंट वो है, इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, मैं ये कहूँगा कि इस पेज की नहीं पूरे The Hindu की आज की सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ में से एक है। इंडिया की हरनाज कौर संधू जो है उनको मिला है मिस यूनिवर्स 2021 और 2021 ये बन चुकी है। इसके अलावा ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि टाइटल जो है 21 साल बाद भारत के अंदर आया। इससे पहले आपको याद होगा 1994 में सुष्मिता सेन और 2000 के अंदर लारा दत्ता ने टाइटल जीता था और ये अपने आप में विशेष महत्व रखता है। ये जो पूरे की पूरी सेरेमनी हुई है वो हुई है इसराइल की एक रिजॉर्ट टाउन के अंदर आइलेट करके। और इसके अंदर इम्पोर्टेंटली जब इनसे लास्ट क्वेश्चन पूछा गया कि जो फाइनल क्वेश्चन है वो आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए, इन्होंने बताया जब इनसे पूछा गया कि आज की यंग वुमेन जो है को आप क्या एडवाइस करेंगे कि प्रेशर को कैसे डील करना चाहिए, ये केवल महिलाओं के लिए नहीं सबके लिए इंपॉर्टेंट है। तो उन्होंने आंसर किया कि biggest pressure the youth of today is facing is to believe in themselves, यानी हम लोग अपने आप में बिलीव नहीं करते, ये सबसे बड़ा प्रेशर है। यहाँ पर ये समझना पड़ेगा कि आप यूनिक हैं और आप जो है इस दुनिया को ब्यूटीफुल बनाते हैं, अपने आप को ब्यूटीफुल बनाते हैं, इसलिए अपने आप को किसी से कंपेयर मत करिए, अपने आप से डिस्कशन करिए कि आप दुनिया के अंदर ऑब्जर्व करिए क्या चीज़ें हो रही है, अपने आप से बात करिए और इस चीज़ को ऑब्जर्व करिए कि कितना इंपॉर्टेंट है आपको अपने साथ आगे बढ़ना, यानी स्टॉप कंपेयरिंग योरसेल्फ और अपने आप को इम्प्रूवमेंट को लेकर लगातार एफर्ट्स जो आपको करने हैं। और इसके अलावा अगर आप देखेंगे इस पेज पर कोई पर्टिकुलर न्यूज़ नहीं है जो CurrentAffairs से डायरेक्टली लिंक हो, छोटी छोटी न्यूज़ जैसे ओमिक्रॉन की इफेक्ट कम हुआ इसको लेकर न्यूज़ है। इसके अलावा आज एक इंपॉर्टेंट जो है वो स्पोर्ट्स को लेकर एक न्यूज़ आई है, उसको हम पढ़ेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इकोनॉमिक सेक्शन में भी पर्टिकुलर न्यूज़ नहीं है जो डायरेक्ट हम लोग डिस्कशन कर, यहाँ पर डेटा आता रहता है, कोई इकोनॉमिक्स की पर्टिकुलर न्यूज़ होगी डेफिनेटली डिस्कस करेंगे। यहाँ पर हम बात करेंगे स्पोर्ट्स का एक इंपॉर्टेंट इवेंट। मैंने बोला है कि स्पोर्ट्स का अगर कोई मेजर इवेंट होगा उसका आउटकम आएगा तो उसको डिस्कशन करेंगे। सुपर मैक्स यानी कार रेसिंग जो इवेंट होते हैं उनमें एक इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ, यहाँ पर आप देखेंगे इसकी, इसका नाम है Abu Dhabi Grand Prix 2021 driver title और इसको जीता है मैक्स वर्स्टेपन ने और इन किसको हराया है, लेविस हैमिल्टन। ये जो नाम आप देख रहे हैं लेविस हैमिल्टन, अगर आप CurrentAffairs की कोई भी बुक पढ़ेंगे, जितने भी कार रेसिंग इवेंट होते हैं मोस्ट में से बहुत सारे इवेंट्स के अंदर इनका टाइटल का के अंदर नाम आएगा और 2021 का जो टाइटल इस बार मिला वो मिला है मैक्स वर्स्टेपन को। डायरेक्ट क्वेश्चन जो UPSC में या सॉरी UPSC में ना आए, लेकिन जो दूसरे एग्जामिनेशन है वहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये है। तो आज के The Hindu newspaper analysis में इतना ही। Thank you all, जय हिंद।